उदाहरण एक, एग्जाम्पल एक, नीचे दी गई आकृति में ग्राफों को देखिए और प्रत्येक आकृति y बराबर पी एक्स एक बहुपद है। प्रत्येक ग्राफ के लिए शून्यकों की संख्या ज्ञात कीजिए। ये जो सवाल है, ये सवाल कक्षा दसवीं की एनसीईआरटी गणित की किताब का अध्याय दो बहुपद का उदाहरण नंबर एक है और ये बहुत सरल है। अगर आपको इसका थोड़ा सा समझ में आ गया ना, आप पूरे पूरे सवाल पेल दोगे। बहुत सरल होता है ये। देखिए यहाँ पर आपको साफ साफ दिया गया है y बराबर पी एक्स, मतलब कि हमको यहाँ पर x को देखना है। Y बराबर पी एक्स का एक बहुपद है। यहाँ पर जो ग्राफ दिया गया है ना, है ना, इस एग्जाम्पल एक का पहले सवाल में आपको यहाँ पर जो ग्राफ दिया गया है ना, यहाँ पर एक x y का एक बहुपद है और ये y का बहुपद p बराबर पी एक्स का एक बहुपद है। इसके रूप में आपको इसमें शून्यकों की संख्या ज्ञात करना है, है ना। आप यहाँ पर देख सकते हो कि देखिए ये जो आड़ी लाइन होती है, आड़ी लाइन, इसको हम क्षैतिज रेखा बोलते हैं और उसको एक्स अक्ष कहा जाता है, इसको एक्स अक्ष कहा जाता है। और ये जो खड़ी लाइन होती है, खड़ी लाइन, इसको ऊर्ध्वाधर रेखा कहा जाता है और इसे बाय अक्ष कहा जाता है। और ये जो बना है इसको बोलते हैं हम ग्राफ। ग्राफ की ये रेखा होती है, ये ग्राफ की लाइन होती है ना, ग्राफ की रेखा होती है। आप देख सकते हो कि ये जो ग्राफ है ना, ये ग्राफ एक्स अक्ष को, यह ग्राफ, अरे जो ग्राफ दिख रहा को नहीं, आंख खोल खोल के देखना, ये जो ग्राफ है, ये ग्राफ, ये ग्राफ एक्स अक्ष को सिर्फ और सिर्फ एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। ये ग्राफ एक्स अक्ष को सिर्फ और सिर्फ एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है, है ना, एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। तो इस ग्राफ में शून्यकों की संख्या एक होगी, इस ग्राफ में शून्यकों की संख्या एक होगी। जिस ग्राफ में यहां पर आप देख सकते हो, ये जो ग्राफ है, ये ग्राफ, ये जो ग्राफ है, ये ग्राफ एक अक्ष में सिर्फ और सिर्फ एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। ये ग्राफ एक अक्ष पर सिर्फ और सिर्फ एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है, सिर्फ एक ही बिंदु पर क्रॉस करता है, मतलब कि यहां पर शून्यकों की संख्या सिर्फ और सिर्फ एक होगी। हल डालेंगे, यहां पर आप लिख दोगे शून्यकों की संख्या एक है क्योंकि ग्राफ जो है, ग्राफ एक अक्ष को केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है, इसीलिए शून्यकों की संख्या यहां पर एक होगी। इसका अगला सवाल देखिए, यहां पर आपको अगला सवाल दिया है, दूसरा सवाल, यहां पर एक अक्ष दिया है और ये बाय अक्ष दिया है और यहां पर आपको एक ग्राफ दिया है, यहां पर आपको एक ग्राफ दिया है और यहां पर आप देख सकते हो, यहां पर जो ग्राफ है, ये ग्राफ एक्स अक्ष पर दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है।
ये जो ग्राफ है ना ग्राफ, ये ग्राफ एक अक्ष को दो बिंदु, पहला बिंदु हो गया ये और दूसरा बिंदु हो गया ये। ये ग्राफ एक अक्ष को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है, तो यहां पर शून्यकों की संख्या दो हो जाएगी। यहां पर शून्यकों की संख्या दो होगी, क्योंकि ये ग्राफ एक अक्ष को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है, इसलिए यहां पर शून्यकों की संख्या दो होगी। इसका तीसरा देख लीजिए आप, तीसरा सवाल, यहां पर भी ग्राफ दिया गया है, ये ग्राफ। अब ये जो ग्राफ है, ये ग्राफ एक अक्ष को तीन बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। पहला बिंदु हो गया ये, दूसरा बिंदु हो गया ये और तीसरा बिंदु हो गया ये। ये जो ग्राफ दिख रहा है आपको, ये ग्राफ एक अक्ष को तीन बिंदु, पहला बिंदु, दूसरा बिंदु और तीसरा बिंदु, तीन बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है, अर्थात इसमें शून्यकों की संख्या तीन होगी। आपको सिंपल लिख देना है, शून्यकों की संख्या तीन है, क्योंकि ग्राफ एक अक्ष में तीन बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है। अब इसी का चौथा सवाल, उसको आप देख सकते हो। यहां पर आपको सिर्फ एक अक्ष को ध्यान में रखना है, है ना। यहां पर आप देख लीजिए, यहां पर जो ग्राफ है, ये ग्राफ, ये ग्राफ, ये देखो, ये है ग्राफ, ये ग्राफ एक अक्ष को सिर्फ और सिर्फ एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। ये जो ग्राफ है, ये जो रेखा है, ये रेखा एक अक्ष को केवल एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, सिर्फ एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। ये ग्राफ एक अक्ष को केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है, अर्थात इसमें शून्यकों की संख्या एक होगी, क्योंकि ग्राफ एक अक्ष में सिर्फ एक बिंदु पर काट रहा है ना, मतलब शून्यकों की संख्या कितनी होगी, एक होगी, है ना। इसका इसका पांचवा सवाल देख लीजिए आप, यहां पर आपको ग्राफ दिख रहा है, ये ग्राफ, ये ग्राफ एक अक्ष पर सिर्फ एक बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रहा है, यहां पर सिर्फ टच बस हुआ है। ये ग्राफ एक अक्ष को केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। ये ग्राफ हो गया ग्राफ, और ये हो गया आपका एक्स अक्ष। यह ग्राफ एक अक्ष को केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है, मतलब इसके शून्यकों की संख्या केवल एक होगी। कितनी होगी शून्यकों की संख्या? सिर्फ और सिर्फ एक होगी। यहां पर देख लीजिए, यह ग्राफ दिया है आपका, और यहां पर ये जो ग्राफ है, ये ग्राफ एक अक्ष को तीन जगह, एक, दो, तीन, चार, चार बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है। ये ग्राफ एक अक्ष को चार बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है, तो उसके शून्यकों की संख्या चार होगी। शून्यकों की संख्या चार है क्योंकि ग्राफ एक अक्ष पर चार बिंदुओं को प्रतिच्छेद करता है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।